सब्सक्राइब कीजिए FACT MASTER चैनल को और दबाइए बेल आइकन को, जिससे आपको मिल सके लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले। तो दोस्तों, जो उनहत्तर हज़ार की शिक्षक भर्ती प्रक्रिया जारी है, उसमें जो है इस बार जो है स्पष्ट बोल दिया गया है उनहत्तर हज़ार जो सहायक अध्यापक भर्ती की परीक्षा उसमें स्पष्ट बोल दिया गया है कि जो तैनाती होगी वो ग्रामीण इलाकों में की जाएगी। तो इससे स्पष्ट है, चूँकि जो अड़सठ हज़ार पाँच सौ का जो मामला था उसमें जिला आवंटन को लेकर के जो है काफ़ी दिक्कतें आ रही थी। इस वजह से इन्होंने स्पष्ट कर दिया सबसे पहले ही कि उनहत्तर हज़ार की जो भर्ती होगी उसमें जो है प्रदेश भर के ग्रामीण क्षेत्रों में ही नियुक्ति मिलेगी, ये इन्होंने स्पष्ट कर दिया है। और साथ ही साथ पहले जिला आवंटन होगा और फिर जिला आवंटन होने के बाद जो है स्कूल आवंटित होंगे। तो चूँकि प्रकरण कोर्ट कोर्ट में है, इस वजह से जो है इसमें थोड़ी देरी हो रही है और जल्द ही कोर्ट से फाइनल होने के बाद जो है प्रक्रिया शुरू हो जाएगी और पूरा प्रोफार्मा, पूरा ब्लूप्रिंट जो है गवर्नमेंट ने बना लिया है, सरकार ने बना लिया है। और और जैसे ही कोर्ट से निर्णय आता है उसी ब्लूप्रिंट पे काम होगा। सारी तैयारियाँ पूरी कर ली गई हैं। चूँकि पहले कहा था, अफसरों की जो मीटिंग हुई थी उसमें ये कहा गया था कि जो चयनित होंगे उनकी जो है शहरी क्षेत्रों में नियुक्त हो, होनी चाहिए, लेकिन इस पर सहमति नहीं बन पाई है। इस वजह से जो भी नियुक्तियाँ होंगी वो ग्रामीण क्षेत्रों में होंगी, यानी कि जो चयनित होकर लिस्ट वाइज जाते जाएँगे उनकी ग्रामीण स्तरों से जो है स्कूल आवंटित होंगे और फिर धीरे धीरे वो शहरी क्षेत्रों की तरफ बढ़ेगा। यानी कि जब ग्रामीण विद्यालय जो हैं उनमें जो है टीचर पर्याप्त हो जाएँगे या किसी ज़िले में ग्रामीण इलाकों में जो है विद्यालय हैं उनमें सभी टीचर हैं, किसी भी टीचर की आवश्यकता नहीं, तो उस स्थिति में जो है शहरी क्षेत्र में लोगों को जो भी अभ्यर्थी चुने जाएँगे उनको जो है विद्यालय आवंटित किया जाएगा। तो दोस्तों, इस इस बार जो है पूरी तरीके से स्पष्ट कर दिया है कि जिला आवंटन और स्कूल आवंटन को लेकर के सरकार की स्थिति पूरी तरीके से स्पष्ट है कि जितने भी चयनित होंगे उनको नियुक्ति जो है ग्रामीण क्षेत्रों में ही मिलेगी। कोर्ट से एक बार ये जो मामला चल रहा है उसको फाइनल होने के बाद और जल्द ही इस जो है प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी। इस ऐसा सरकार का सरकार का आश्वासन है। सरकार कह रही है कि बहुत ही जल्द जो है इस प्रक्रिया को पूर्ण कर लिया जाएगा। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा।